आप सभी लोगों ने हाल ही में एक खबर सुनी होगी कि हमारे 40 से ज़्यादा पत्रकार, दो मंत्री और एक जज यानी कि संवैधानिक पद और तीन विपक्षी नेताओं की जासूसी करने का दावा किया गया है। जासूसी का मतलब समझ रहे हैं कि उनके फ़ोन में किससे वो बात कर रहे हैं, कहाँ ईमेल कर रहे हैं, किसे एसएमएस कर रहे हैं, कौन सी बातें हो रही हैं उनके बीच में। एक तरह से आप इस तरह से ले सकते हैं इसे कि मान लीजिए कि आपके मोबाइल में ऐसा कोई सॉफ्टवेयर आ जाए कि आपका मोबाइल मैं कंट्रोल करने लगूं, यानी कि आप समझिए कि आपका मोबाइल किसी और का गुलाम हो जाए। आपके मोबाइल में आप क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं, किससे बात कर रहे हैं, ये सभी किसी और के पास जानकारी जाने लगे। और यही डाटा होता है, यही डाटा चोरी भी होता है। आप लोगों में से कई लोग पूछते रहते थे कि ये डाटा चोरी क्या होता है, साइबर अटैक क्या होता है। यही होता है। मान लीजिए कि मैं या आप लोग देखते रहते हैं, आप लोग कहीं चैटिंग कर रहे हैं, किसी से बात कर रहे हैं, और मान लीजिए कि ये आपकी चैट किसी तीसरे व्यक्ति तक पहुंच जाए तो हो सकता है कि आपको खतरा हो उससे, आप कोई प्राइ मतलब प्राइवेट बात हो चल रही हो, वो आप सबके सामने नहीं लाना चाह रहे हो, तो यही हुआ है। और याद रखिए, इस सॉफ्टवेयर के द्वारा जिसके द्वारा किया गया है, इसका नाम है पेगासस सॉफ्टवेयर। और आपको बता दूं कि आपकी जासूसी का काम करता है ये सॉफ्टवेयर। क्या करता है? जासूसी का काम करता है, यानी कि एक दूसरे के घर में झांकना। और इजरायली कंपनी के द्वारा इस सॉफ्टवेयर को तैयार किया गया है और एनएसओ ग्रुप के द्वारा बनाया गया है। लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कि इस कंपनी के द्वारा ये कहा गया है कि हम एक किसी को नहीं बेचते हैं, हम केवल सरकारों को बेचते हैं और इसमें हमारी जिम्मेदारी नहीं रहती है कि कोई आपके मोबाइल की टैपिंग कर रहा है या कोई इस तरह की जासूसी कर रहा है। अगर सरकारों को बेचते हैं तो आप सभी जानते हैं कि सरकार पर, हमारी जो सरकार है करंट में, इस पर उंगली खड़ा हो, होगी, हर कोई कहेगा, क्योंकि ये किसी निजी व्यक्ति को नहीं बेचता है। इस कंपनी का कहने का यही मतलब है। और आप लोग इसे पेगासस को इस नाम से भी जानते होंगे कि ये साइबर वेपन से यानी कि साइबर हथियार बनाने का काम करती है, इसलिए चर्चा में भी रहती है। और याद रखिए, इजराइल की कंपनी है। कहाँ की कंपनी है? इजराइल की कंपनी है, इजरायली सॉफ्टवेयर है। तो ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। और आप सभी जान रहे हैं कि सरकार ने भी आपकी सफाई दी है।
कि ऐसा कुछ नहीं हुआ है, सबकी सिक्योरिटी, सबके अपने अधिकार बने हुए हैं। लेकिन समझिए अगर ऐसा होने लगा है, इससे पहले भी आपने देखा है कई बार ये मामला उठा है, तो आप सभी जानते हैं कि आपके अधिकारों का क्या होगा, आपकी निजता का अधिकार क्या होगा, खत्म है। आपके बीच किसी के बीच क्या बातें चल रही हैं, कोई भी ट्रैक कर सकता है। तो चलिए इसके बारे में कुछ और पॉइंट हैं, इन्हें भी जान लीजिए आप लोग। इजराइल के पेगासस सॉफ्टवेयर से देश के करीब आप देखेंगे 300 वेरीफाइड मोबाइल नंबरों की जासूसी होने की रिपोर्ट सामने आई है। और इनमें से आप देखेंगे कई आपके मंत्री शामिल हैं, कुछ नामचीन नेता भी शामिल हैं, बड़े-बड़े पत्रकार भी शामिल हैं। क्या हैं? बड़े-बड़े पत्रकार भी शामिल हैं। इसमें आपने एक दो नाम सुने होंगे पत्रकारों के, काफी चर्चित पत्रकार हैं। एक तो आप लोगों ने नाम सुना होगा रोहिणी सिंह, ये पत्रकार हैं द वायर की। एक आपने सुना, सुना होगा स्वाति चतुर्वेदी, ये भी स्वतंत्र पत्रकार हैं। सुशांत सिंह, ये इंडियन एक्सप्रेस में डिप्टी एडिटर हैं। और भी आपके सिद्धार्थ वरद राजन और आप रूपेश कुमार, ये बघेलखंड मतलब ये आपके झारखंड से आते हैं। सिद्धांत सिब्बल बियोन के विदेश मंत्रालय के पत्रकार हैं। संतोष भारतीय वरिष्ठ पत्रकार हैं और पूर्व सांसद भी हैं। मनोरंजना गुप्ता ये फ्रंटियर टीवी की प्रधान संपादक हैं। संजय श्याम ये बिहार के पत्रकार हैं। तो ये आप लोग ध्यान, कोई मुझे नहीं लगता है कि नाम आपके लिए जरूरी है। इसके अलावा आप देखेंगे अधिवक्ताओं, मानव अधिकार कार्यकर्ताओं और अन्य लोगों के नाम इसमें शामिल होने का दावा किया जा रहा है। यह report the Guardian of Washington Post समेत 16 मीडिया संस्थानों की एक संयुक्त जांच के बाद सामने आया है। आप समझ रहे हैं, हमारे यहाँ की किसी ने नहीं बताया, ये विदेशी द गार्जियन और वॉशिंगटन जो पोस्ट है इसने इसकी पुष्टि की है। और इसने क्या किया कि बाकी मीडिया, जो भी विदेशी मीडिया है, उन्हें दी है जानकारी, उन्होंने सबके सामने लाई। हालांकि पेगासस सॉफ्टवेयर बेचने वाली कंपनी एनएसओ ने इन दावों का खंडन किया है। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि इस हैकिंग सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल सिर्फ अपराधियों और आतंकवादियों के खिलाफ किया जाता है। देखिए, इस कंपनी का अलग बात है, अब हुआ है या नहीं हुआ है ये अलग बात है, लेकिन अगर आपने सॉफ्टवेयर किसी को दे दिया है तो अब आतंकवादियों के लिए करें, अपने देश के नागरिकों के लिए करें, आपको क्या मालूम। समझ रहे हैं? हम तो किसी के लिए भी, हमारे पास अगर सॉफ्टवेयर आ जाता है तो हम अच्छे लोगों की भी ट्रैकिंग कर सकते हैं, जासूसी कर सकते हैं और बुरे लोगों की भी कर सकते हैं। और इसके अलावा आप देखेंगे केंद्र सरकार ने भी इन दावों को खारिज किया है और करेगी भी सरकार। तो सरकार की तरफ से कहा गया है कि देश में किसी का भी फोन गैर कानूनी रूप से हैक नहीं किया गया है। सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय की ओर से जारी चिट्ठी में कहा गया है कि राष्ट्रीय सुरक्षा से जुड़े मसलों पर तयशुदा कानून प्रक्रिया का पालन करते हुए किसी का फोन टैप करने की इजाजत दी जा सकती है।
और इस सॉफ्टवेयर के दुरुपयोग होने का दावा देखें अगर हम लोग, तो इस रिपोर्ट में पेगासस सॉफ्टवेयर का लगातार और बड़े स्तर पर दुरुपयोग होने का दावा किया गया है। और इस रिपोर्ट में कहा गया है कि इस हैकिंग सॉफ्टवेयर से दुनिया भर में कई सरकारों ने जासूसी कराई, जिसमें आप देखेंगे 300 से अधिक वेरीफाइड भारतीय मोबाइल नंबर शामिल हैं। इन फोन नंबरों का इस्तेमाल मंत्रियों, सरकारी अधिकारियों, पत्रकारों, वैज्ञानिकों, विपक्षी नेताओं, व्यापारियों, मानवाधिकार कार्यकर्ताओं और समेत कर रहे थे। और दावा यह भी है कि इन नंबरों से संबंधित कुछ फोन की फॉरेंसिक जांच में साफ संकेत मिले कि सैंतीस फोन पेगासस सॉफ्टवेयर के जरिए निशाना बनाए गए। इनमें से दस भारतीय थे। तो अब कौन सही है कौन गलत है, आप लोग इतने समझदार हैं, आप करते रहिए। लेकिन आज की बात नहीं कर रहा हूं मैं, इससे पहले सरकारें जो भी रही हैं वो किसी भी हद तक जाती रही हैं। आप मान लीजिए कि आपके पड़ोसी है, आप विपक्ष, मान लीजिए कि आप ही सरकार हैं, आप तो आपके मन में तो मतलब रहेगा ना कि हम अपने अपने विपक्ष के या हमारे खिलाफ है उसकी बात हम सुन सकें, उसकी रणनीति जान सकें, तो आप तो करवा सकते हैं ना। तो देखिए अब ये क्या हुआ है कि नहीं हुआ है, इस पर मत जाइए। इजरायली कंपनी एनएसओ ने यह सॉफ्टवेयर दुनिया के छत्तीस सरकारों को बेचा है, लेकिन उसने अपने ग्राहकों की पहचान उजागर नहीं की है और आमतौर पर करती भी नहीं है ऐसी कंपनी। आप समझिए कि आप कोई एक तरह से डिवाइस कोई बनाते हैं इस तरह का, आप किसे बेचते हैं किसे नहीं बेचते हैं। आप मुझे नहीं लगता है कि आप चाहेंगे कि आप उनके नाम खोल दें, समझ रहे हैं। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। कैसे आया ये सामने डाटा, इसकी जानकारी भी बता देता हूं। और इससे पहले आपको बता दूं कि ये काम कैसे कर देता है। आप सभी जानते हैं कि आप लोग एंटीवायरस डलवाते हैं अपने लैपटॉप, मोबाइल सब में, लगभग आप देख सकते हैं सिस्टम जो भी आपके पास है। तो आपके पास वायरस कैसे घुसता है आप जानते हैं। आप कोई लिंक खोल रहे हैं, कोई साइट ओपन कर रहे हैं, या फिर आप देखते हैं जीमेल पर आपके कई इस तरह के वायरस आते रहते हैं, उस पर आप लोग जैसे ही क्लिक करते हैं और आप देखते हैं कि आपके जो भी सिस्टम है उसके अंदर वायरस आ जाता है। कई बार आप लोगों ने ये भी बातें सुनी होंगी कि एक मैसेज आया हुआ था और उस पर, उस लिंक पर आपने क्लिक किया, आपके अकाउंट से पैसे उड़ गए। तो इसी तरह आप देखते हैं, या फिर कोई कॉल आई, मिस कॉल आई, उस पर आपने वापस कॉल किया और आपके मतलब जो भी सॉफ्टवेयर है वो अनइंस्टॉल हो गया, आपको दिखाई नहीं दे रहा है, आपकी जो भी जानकारी है वो निकल रही है, वहां से जा रही है, रिकॉर्डिंग हट रही है, लेकिन आपको मालूम नहीं चल रहा है, ठीक है। और जीमेल पर तो आप देखते हैं इस तरह के कई वायरस आते रहते हैं आपके।
जानकारी के मुताबिक एक लीक डाटाबेस को पेरिस के non profit media Forbidden Stories और एमनेस्टी इंटरनेशनल ने एक्सेस किया। उन्होंने उन्होंने ही यह डाटा अन्य मीडिया संस्थानों के साथ साझा किया और इस पड़ताल को प्रोजेक्ट पेगासस नाम दिया गया है। फॉरबिडन स्टोरीज के मुताबिक इस रिपोर्ट में एनएसओ के ग्राहकों द्वारा चुने गए फोन नंबरों के रिकॉर्ड हैं। इस सूची में पहचाने गए अधिकतर फोन नंबर 10 देशों के हैं। इन देशों में आप देखेंगे Bharat, Azerbaijan, Bahrain, Hungary, Kazakhstan, Mexico, Morocco, Rwanda, Saudi Arab और संयुक्त अरब अमीरात शामिल है। अगर इस तरह की जानकारी सही है तो हम जो एक तरह से दावा करते हैं सबसे बड़ा लोकतंत्र होने का, इसकी हवा निकलती हुई नजर आएगी। क्योंकि कुछ समय से आप देख भी रहे हैं कि लोकतंत्र मतलब हमारा जो इंडेक्स आ रहा है उसमें भी हमारी बुरी तरह से हार हो, एक तरह से नीचे जा रहे हैं हम लोग, क्योंकि हमारे जो अधिकार दिए गए हैं, कितने लोग अधिकारों का उसका उपयोग कर पा रहे हैं। आप देख रहे हैं कई बार सरकार पर आप देखते हैं सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, कई हाई कोर्टों ने फटकार भी लगाई हुई है, तो ये भी देखने को मिल रहा है। इस रिपोर्ट में आप देखेंगे भारत के 40 से अधिक पत्रकारों, तीन प्रमुख विपक्षी नेताओं और एक संवैधानिक अधिकारी, संवैधानिक अधिकारी का मतलब समझ रहे हैं, कोई जज भी हो सकता है, कोई चुनाव आयोग का अध्यक्ष भी हो सकता है, ठीक है। और केंद्र सरकार के दो मंत्रियों, अभी जो करेंट में मंत्री हैं, सुरक्षा संगठनों के वर्तमान व पूर्व अध्यक्ष व कारोबारी की जासूसी की गई है। इसके अलावा आप देखेंगे पेगासस प्रोजेक्ट के डाटाबेस में एक फोन नंबर सुप्रीम कोर्ट के एक वर्तमान न्यायाधीश के नाम पर भी दर्ज किया गया है। सुप्रीम कोर्ट, आप समझ रहे हैं। हालाँकि रिपोर्ट में यह पुष्टि नहीं हुई है कि डाटाबेस में जब यह नंबर जुड़ा तब न्यायाधीश उस नंबर का इस्तेमाल कर रहे थे या नहीं कर रहे थे, लेकिन आप याद रखिए कि संयुक्त रिपोर्ट में नहीं हुई इसकी इसकी जासूसी की पुष्टि नहीं की गई है। रिपोर्ट में दावा किया गया है कि भारत में तेरह आईफोन की जांच की गई, जिसमें से नौ मोबाइल फोन को निशाना बनाने की जांच सामने आई है। वहीं इसमें से सात आईफोन में पेगासस सॉफ्टवेयर पाया गया है। हालाँकि इस संयुक्त जांच में आप देखेंगे भारत ने भी एक तरह से इससे पलड़ा झाड़ लिया है और इनकी आप देख सकते हैं। तो ये जानकारी आपको याद रखनी होगी। और वैसे भी आपके अगर मोबाइल पर, जीमेल पर कभी इस तरह का मैसेज आता है या आप देखिए कि तो आप लोग उस लिए मतलब उस लिंक पर मत जाया करिएगा, क्योंकि आप देखते हैं कि आपका कभी भी नेट बैंकिंग हो, फ़ोन बैंकिंग हो, इस तरह का भी आपको चूना लग सकता है, आपके भी कोई अकाउंट हैक हो सकते हैं, तो आपको विशेष ध्यान रखना होगा। और ये क्या होता है क्या नहीं होता है ये तो आने वाला वक्त बताएगा, हुई है या नहीं हुई है, या तो करने वाला जानता होगा।
या ये कंपनी जानती होगी, और कंपनी बताएगी नहीं, ये क्लियर है। और सरकार चाहेगी नहीं कि वो सामने लेकर आए। इसलिए आपने देखा होगा आज जो आपका मानसून सत्र हुआ, लोकसभा हो राज्यसभा हो, भारी विवाद भी हुआ है इसमें। चलिए खैर छोड़िए, अपनी सिक्योरिटी खुद बनाए रखिएगा। और डाटा का यही महत्वपूर्ण होता है, इसलिए कि आपकी जो भी प्राइवेट प्राइवेसी है उसका हनन हो जाना, ठीक है। और आप लोग एटीएम पेटीएम चलाते हैं, उसका भी किसी को मत दिया करिएगा, ठीक है।